व्याज जी किसी और की क्या बात बताऊं अपनी ही बताताऊं मेरे पिछले जनम में मैं एक नौकरानी का बेटा था एक दासी का बेटा था मैं मेरी माँ लोगों के घरों के बरतन जूठ माजती थी मेरे बच्पन में मेरे पिता हम को छोड़के दुनिया से चले गए सुनो व्यास जी हम कितने अमीर थे मैं आपको बताऊं कितने तगड़े थे हम कितने अमीर थे मेरी माँ किसी के घर के बरतन मांज के पतल के उपर जो लेके आती थी ना हमारा सब कुछ बस इस पतल में होता था इक बार खा कर के ये पता नहीं होता था कि अब शाम को ये मिलेगा या नहीं मिलेगा ये पता इतनी हो मेरी जी अपने गार नहारा जी कहने लेगे या जी एक बार तो कई दिनों तक मैं और मेरी मां हम भूखे रहे भूखे मेरी मां से किसी ने बरता नहीं मजवाए हमें कुछ नहीं मिला खाने को कोई दिन निकल गए जब मैं भूखे नहीं मांगता तो वो पता क्या करती थी वो वो सूती कपड़े को गिला करके मेरे पेट से बांग देती थी मैं समझ नहीं पाता था इस बात को वो ये क्यों कर रही है इतनी तकलीफ थी हम हमारी जंदकी में इतनी तकलीफ इतनी वेदना थी मैं क्या बताओ मेरी मां भीक भी मांती तो उन दिनों में तो उसको भीक भी नहीं थी किसी नहीं पता नहीं वो कौन सी प्रिक्षा ले रहते वो जाने ठाकर पर पर इतना कुछ होने के बाद भी मेरा या मेरी मां का मन नहीं डोला हमने उससे लड़ाई नहीं करी था कुर से राजी तेरी रजा में जैसे मर्जी रख फिर क्रपा करी गोविंद ने हमारी जिंदगी में एक संत आ गए एक संतो की मंडली हमारे काव में आ गई जब आपकी जिंदगी में कोई अच्छा संत माने भगवान का प्रेमी कोई उसका आशिक अगर आपकी जिंदगी में आ जाए तो ये समझना कि अब ठाकुर ने करपा कर दी ये शास्त्रों की बात में बता रहूँ जब कोई ऐसा ठाकुर का पागल प्रेमी आपकी जिंदगी में आ जाए तो समझ ले ना अब उसकी करपा होने बाली है पुसंत आए नारजी कहले लेगे मैं और मेरी माँ उनकी सेवा करते थे जहाना वो बैट के भोजन करते हम काएं के गोबर से वहां लेपन करते थे वो संत रोज शाम को बाल गोपाल की कथाएं सुनाते थे नारजी कहते पहले दिन मैंने पंडाल के बाहर से सुना दूसरे दिन में पंडाल के अंदर आ गया तीसरे दिन में पंडाल में सबसे पीछे बैट गया चौथे दिन में थोड़ा बीच में आ गया पांचमे दिन में सबसे आ गया गया छेमे दिन तो व्यास जी क्या हुआ मेरी आंकों से आंसु निकल पड़ते मैं कभी रो पड़ता कभी हस पड़ता मैं इस कथा की इस गंगा के प्रवा में ऐसा मिल गया कि मुझे अपने ही नहीं पता चला मुझे तनिक सा भी एहसास नहीं हुआ कि कब तो कब ही मेरे कानों में से घुसके मेरे दिल में बस करके बैठ गया, ये उसने मुझे एक पल के लिए भी ख़बर नहीं होने दी, वो जब आंसों लिकल थे, मैं सब भी नहीं पाता था, कब मेरे कानों में से घुस गया था एक दिन उन महापुर्शों ने मुझे अपने पास बलाया, मुझे वसुदेव गाइतरी का मंतर दे दिया, और मुझे कहा बेटा, इस मंतर का जब करना तो जो ठाकुर मिलेंगे, इसका जब करना पर भूले से भी कभी अपनी मां का अपमान ना करना अरे जिसने मां का दिल दुखाया है, ठाकुर तो एसे बंदे को देखना भी पसंद नहीं करते भूले से भी कभी अपनी मां का अपमान ना कर देना अगर वो रोके भी तो कुछ नहीं कहना उसके श्रीर छोड़ने के बाद भजन करना संतों ने मंतर दे दिया चार महिन्य हो गए नारज जी कहने लगे व्याज जी आज मेरी जिंदगी का सबसे दुख का दिन आ गया जिस दिन उन महापुर्शों से मेरा भी छोड़ा हो रहा था वो हमारे गाउं को छोड़कर के जंगल की और जा रहे थे मैं दोड़कर के जाकर के अपने गुर्देव के चर्नों में लेट गया अपने आंसूं से मैंने अपने गुरदेव के चरड़ों को धुदिया मैं बहुत रोया मैंने पूछ ये गुरदेव से कहा मुझे अपने साथ ले चलिए मेरा दिल नहीं लगता अब इस दुनिया में ये दिल तुम बिन कहीं लगता नहीं है क्या करूँ अब अपने साथ ही ले चलो मुझे मुहबत हो गई है उससे अब इक पल भी चैन नहीं आती उसके बिना जो कान में मंतर खूंका था न वो दिल में घुस गया है गुर्दे मैं क्या करूँ मेरा दिल ली लगता अब यहां मुझे अपने साथ ले चलिए यार जी कहन लेकर मैं बहुत रोया मेरे गुर्देव ने अपने चर्णों से मुझे उठाके चाती से लगा लिया बेटा अभी मैं तुझे ले करके नहीं जा सकता क्योंकि तेरी मान जीवी थै जिस दुन तेरी मान दुनिया से चली जाए मेरे दिये मंतर का तुझे अब करना मैं तुझे अशिरवाद देता हूँ ये गुरू का आशिरवाद है कि तुझे ठाकुर मिलेंगे ये गुरू गुरू का आशिरवाद मैं चित्त से बोलता हूँ कि तुझे ठाकुर मिलेंगे नहीं कभी कोई गुरू ऐसे बोलता नहीं है कोई उसकी प्राप्ति दुरलब है सर पे हाथ रखा और संथ चले गए कुछ दिनों के बाद नारजी की माँ को सापनी डस लिया समस्कार करके नारजी जंगल में चले गए जो मंतर दिया तो उस मंतर को जपने के लिए बैठ गए जब ते रहे जब ते रहे जब ते कोई साल हो गए एक दिन जब आंके बंदगरे ध्यान में बैटे ते मंतर चल रहा था तो नारजी को ऐसा लगा इतनी रोशनी दिखी ध्यान में इतना प्रकाश दिखा जैसे कई सारे सूरे निकलाये हो प्रसन हो गया मन शायद मेरे गुविंद मेरे ठाकुर और मेरे प्रभू वो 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 आने वाले हैं आज जैसे ही उनके दर्शन करने के लिए अपनी आंकों को खोला वो सारा प्रकाश चला गया अकाश वानी हुई नारद अभी मेरे दर्शन नहीं होंगे तुझे तुकी अभी तेरा मन इसे दुनिया में फसा हुआ है नारद जी कहते मैं बहुत रोया मैं बहुत रोया भगवान नहीं आए भगवान नहीं आए मैं फिर समाधी में बैठ गया अठाक और अब तो तब उठूँगा जब तू सामने खड़ा होगा फिर प्रले आई दुनिया का तुमुई जब दोबारा मेरा जनम हुआ मैं एक नौकरानी एक जूट माजने वाली का बेटा उससे आश्की कर बैठा था ना तो उसका नतीजा क्या निकला आश्की का रिजल्ट ये निकला कि अगले जनम में मैं किसका बेठा बन गया मैं ब्रमा का बेठा बन गया विधाता का बेठा बन गया मेरे बिना मांगे ठाक और ने नीचे से बिलकुल उपर पहुँचा दिया ये उसकी क्रपा है मैंने नाम जपा फिर देयालू ने दया करी यह उसकी क्रपा है एक अच्छे सत्वुर्ष मिल गए तो मैं गोविंद के चर्णों में जुड़ गया यह नाम का परभाव है हम जुड़ने की कोशिश तो करें वो तो अपने आप करपा करने के लिए तैयार बैठा है कि करपा में देरी नहीं है पर हमारे मन में संकल्ब होना चाहिए